Hey guys, thank you so much for joining in. Guys, Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लीड जनरेशन कैंपेन के बारे में via WhatsApp. So let's say अगर आपको लीड जनरेशन कैंपेन रन करना है फेसबुक के ऊपर तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि क्विक फॉर्म्स, कॉल के थ्रू आप लीड जनरेट कर सकते हैं, लोग आपको डीएम कर सकते हैं इंस्टा पर, मैसेंजर पर, या फिर आप उन्हें एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे कि व्हाट्सएप पर भी ले जा सकते हैं। आज की डेट में व्हाट्सएप पर लोगों को डाइवर्ट करना और वहां से लीड जनरेट करना एक बेस्ट प्रैक्टिस है, बिकॉज व्हाट्सएप एक ऐसी एप्लीकेशन है जो मैक्सिमम लोगों के पास होती है और अगर आप व्हाट्सएप पे किसी से कनेक्ट होते हैं तो आपके पास उसका नंबर तो आता ही है, प्लस क्विक रिस्पॉन्स भी आप उसको दे सकते हैं और जैसे ही यूजर की कोई क्वेरी आती है तो भी आपकी साइट से उसको क्विक रिस्पॉन्स जा सकता है और बहुत सारी अदर चीज़ें हो सकती है। लेट्स से अगर आप एक रियल एस्टेट का बिजनेस करते हैं तो उस केस में आप अपनी वीडियोस, ब्रोशर या फिर इमेजेस, सारी चीज़ें आप व्हाट्सएप पे ही शेयर कर सकते हैं, इवन लोकेशन तक भी व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं। तो ये काफ़ी हैंडी ऑप्शन है और ईजी ऑप्शन है लीड जनरेट करने का और यहाँ से मैक्सिमम जो लीड्स आपके पास आती हैं उनकी quality as compare to other lead generation methods के थोड़ी बेटर होती है। ये मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है। तो यहाँ पर हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे आप व्हाट्सएप पर यूजर्स को लैंड करवा सकते हैं और वहां से वो कॉन्वर्जेशन स्टार्ट कर सकते हैं सो दैट यूजर्स की जो क्वेरी है या आप जो लीड जनरेट करना चाहते हैं वो व्हाट्सएप के थ्रू हो जाए। इसके लिए आपको दो चीजें मेक श्योर करनी है। नंबर वन, आपके फेसबुक पेज से आपका व्हाट्सएप नंबर कनेक्टेड होना चाहिए, वो कंपलसरी है। अगर वो व्हाट्सएप नंबर कनेक्टेड नहीं है तो ये कैंपेन आप रन नहीं कर पाएंगे। एंड सेकंड चीज, जो आपका व्हाट्सएप नंबर कनेक्टेड है वो व्हाट्सएप बिजनेस पर रजिस्टर्ड होना चाहिए। पर्सनल व्हाट्सएप पर अगर वो नंबर रजिस्टर्ड है तो फेसबुक आपको कैंपेन रन नहीं करने देगा। तो ये दोनों ही कंडीशन आपको मीट करनी है। पहले मैं क्विकली बता देता हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक पेज से ये नंबर कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपने ऑलरेडी नहीं किया है। तो इसके लिए आपको आना है अपने फेसबुक पेज पर और यहाँ पर स्विच प्रोफाइल करके आप अपने फेसबुक पेज के प्रोफाइल पर स्विच कर सकते हैं। यहाँ पर करने के बाद आपको मैनेज प्रोफाइल, मैनेज के बटन पर क्लिक करना है। एक बार नोटिफिकेशंस को क्लोज कर दीजिए। यहाँ पर जो मैनेज का बटन आपको दिख रहा है, इस मैनेज के बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप मैनेज के बटन पर क्लिक करेंगे, लेफ्ट साइड में आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको लिंक्ड अकाउंट्स का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो ऑप्शन दिखा रहा है, इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सएप। अगर आपका इंस्टाग्राम कनेक्टेड नहीं है तो यहाँ से कर सकते हैं और अगर आपका व्हाट्सएप कनेक्टेड नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पर रिव्यू पे क्लिक करना है। अब क्योंकि मेरा यहाँ पर ऑलरेडी एक व्हाट्सएप नंबर कनेक्टेड है इसीलिए यहाँ पर सब कुछ ऑलरेडी इन प्लेस है, लेकिन अगर आपको नंबर कनेक्ट करना है तो सिंपली आपको कनेक्ट नंबर पर, अगर आपको ऑलरेडी कनेक्टेड नहीं है तो उस पर क्लिक करेंगे, अपना व्हाट्सएप नंबर डालेंगे और उस व्हाट्सएप नंबर पर एक सिंपल सा you know four to five digit का एक कोड आएगा जिसको आप ओटीपी बोल सकते हैं, व्हाट्सएप पर ही आएगा और उस व्हाट्सएप के कोड को आप यहाँ पर डाल के एंड कनेक्ट पर क्लिक कर देंगे तो इस तरह से आपका जो व्हाट्सएप है वो भी कनेक्टेड हो जाएगा। तो ये क्विकली आप लोग कर सकते हैं। और सेकंड कंडीशन है कि ये नंबर व्हाट्सएप बिजनेस पर रजिस्टर्ड होना चाहिए।
अब जैसे ही आप दोनों ही कंडीशन मीट कर लेते हैं, अब हम कैंपेन बनाने के लिए आते हैं अपने एड्स मैनेजर के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं क्रिएट कैंपेन्स पर और यहाँ पर हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब गाइस गौर करने वाली बात यह है कि अगर मैं ट्रैफिक कैंपेन लेता हूँ, कैंपेन ऑब्जेक्टिव लेता हूँ, तो आप देखेंगे अगर मैं ट्रैफिक चूज करता हूँ तो यहाँ पर भी एक ऑप्शन है जो है व्हाट्सएप का। अगर ट्रैफिक को एज अ ऑब्जेक्टिव लेता हूं तो भी मेरे पास व्हाट्सएप का ऑप्शन है, और अगर मैं एंगेजमेंट को एज अ ऑब्जेक्टिव लेता हूं तो भी मेरे पास व्हाट्सएप का ऑप्शन है। क्या लीड में मेरे पास व्हाट्सएप का ऑप्शन है? नहीं, लीड कैंपेन ऑब्जेक्टिव के अंदर मेरे पास व्हाट्सएप का ऑप्शन नहीं है। तो अब बात आती है कि ट्रैफिक या एंगेजमेंट दोनों में से बेटर ऑब्जेक्टिव कौन सा है और कौन से के साथ जाना चाहिए। देखिए यहाँ पर आप दोनों में से कोई भी ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट कर सकते हैं, बट अगर आपका फाइनल ऑब्जेक्टिव है कि लोग आपसे आपके व्हाट्सएप पर क्वेरी करें, मैसेज करें, आपसे इंटरैक्ट करें, तो यहाँ पर सबसे अच्छा जो ऑब्जेक्टिव है वो है एंगेजमेंट, क्योंकि नाम से पता चल रहा है एंगेजमेंट मतलब लोग आपके साथ एंगेज होंगे, कॉन्वर्सेशन करेंगे या कोई एक्शन परफॉर्म करेंगे। अगर आप ट्रैफिक ऑब्जेक्टिव लेते हो तो भी आपको व्हाट्सएप पे डाइवर्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, बट उस केस में जो फेसबुक ऐड दिखाएगा आपके यूजर्स को, वो ऐसे यूजर्स को दिखाएगा जो लिंक पर क्लिक करने, ट्रैफिक का मतलब है लिंक पर क्लिक करने में इंटरेस्टेड होंगे, जरूरी नहीं है कि वो आगे कोई एक्शन परफॉर्म करेंगे। लेकिन अगर आप इंगेजमेंट ऑप्शन चूज करते हैं तो ये मेक श्योर करता है, ये Facebook Ads के एल्गोरिथम को सिग्नल भेजता है कि आपका अल्टीमेट आउटकम है कि लोग आपसे इंटरेक्ट करें, तो वो ऐसे ही लोगों को दिखाएगा जो कि उस एक्शन को परफॉर्म करके आगे एक स्टेप फर्दर ले जाए। तो अगर आपको फाइनल आउटकम चाहिए लीड ऑन व्हाट्सएप, तो आप जाइए एंगेजमेंट के साथ। तो एंगेजमेंट को एज अ कैंपेन सेलेक्ट किया, देन करते हैं कंटिन्यू पे क्लिक। यहां पर अगर आप बिगनर हैं तो आप मैनुअल एंगेजमेंट के साथ कैंपेन सेटिंग के साथ जा सकते हैं। अगर आप रिकमेंडेड सेटिंग के साथ जाएंगे तो बहुत सारे ऑप्शंस फेसबुक आपको नहीं देगा, उनका कंट्रोल फेसबुक एल्गोरिथम के पास ऑटोमेटिकली चला जाएगा। तो अगर आपको सारे ऑप्शंस का कंट्रोल अपने पास रखना है तो आप मैनुअल एंगेजमेंट कैंपेन यानी मैनुअल सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अगेन हमारे सामने सेम तीन लेवल आएंगे, campaign level, ad set level and ad level. Campaign level पे आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आपको कैंपेन के लेवल पे बजट डालना है तो आप इसको ऑन करिए, अदरवाइज इसको ऑफ कर दीजिए। देन चलते हैं कैंपेन के ad set campaign ad set level पे आने के बाद अब यहां पर आप देखेंगे conversion location. Conversion location means engagement आपको कहां चाहिए। एंगेजमेंट आपको चाहिए मैसेजिंग ऐप पर, ऑन योर एड्स, कॉल के थ्रू, वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर या फेसबुक पेज पर। तो अगर आपको व्हाट्सएप पर ले जाना है यूजर्स को तो आपको चूज करना है messaging app. Messaging app choose करने के बाद आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ देखेंगे एड टाइप, दो एड टाइप आपको दिखेंगे, एक है स्पॉन्सर्ड मैसेज, एक है क्लिक टू मैसेज। तो आपको क्लिक टू मैसेज पर क्लिक करना है, सो दैट जैसे ही यूजर उस बटन पर क्लिक करेगा, ऐड के बटन पर, वो चला जाएगा व्हाट्सएप एप्लीकेशन पर। और यहां पर अब आपको अपना पेज सेलेक्ट करना है। पेज सेलेक्ट करने के बाद मैसेजिंग ऐप में अगर आपको सिर्फ व्हाट्सएप पर चाहिए तो आपको यहां पर जो मैसेंजर का ऑप्शन है इसको अनचेक करना है। सेम विद इंस्टाग्राम, और सिर्फ ऑन रहने देना है आपको अपना व्हाट्सएप का ऑप्शन। अगेन गाइज, अगर आपका व्हाट्सएप नंबर व्हाट्सएप फॉर बिजनेस पर रजिस्टर्ड नहीं है तो यहां पर आपको एरर दिखेगी राइट साइड में।
यहाँ पर अगर आपका नंबर कनेक्टेड नहीं है तो भी आप नहीं कर पाएंगे, तो मेरा नंबर कनेक्टेड भी है और व्हाट्सएप बिजनेस पर रजिस्टर्ड भी है, तो यहाँ पर मेरा सीधा यूजर मेरे व्हाट्सएप पे चला जाएगा। इसके बाद हम स्क्रॉल करेंगे परफॉर्मेंस गोल, तो यहाँ पर आप देखेंगे maximise number of conversations. Conversation means कि यूजर ना सिर्फ बटन पर क्लिक करे बल्कि मेरे साथ कॉन्वर्जेशन भी करे। अगर आप सिर्फ maximum number of link clicks कर देंगे, परफॉर्मेंस गोल यानी आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है कि सिर्फ लिंक पर क्लिक कर दे, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि लिंक पर क्लिक करने के बाद वो फेसबुक पर आपको मैसेज करेगा या फिर नहीं करेगा, क्योंकि फेसबुक एल्गोरिथम ऐसा करने के लिए उसको पुश नहीं करेगी या ऐसी ऑडियंस को नहीं दिखाएगी। तो आपका अगर लीड ऑब्जेक्टिव है तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉन्वर्जेशन पर ही रहने दीजिए। देन स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पर बिड कंट्रोल, अगर आप पहली बार ऐड चला रहे हैं तो इसको बाय डिफॉल्ट छोड़ दीजिए, जो भी धीरे धीरे बिड आती है उसके अकॉर्डिंग आप इसको फर्दर ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना बजट डाल सकते हैं, बजट के साथ स्टार्ट डेट, शेड्यूलिंग वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। ये सब मैंने ऑलरेडी मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया हुआ है, तो यहाँ पर मैं इनको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। नीचे आते हैं ऑडियंस कंट्रोल, बाय डिफॉल्ट आपको एडवांटेज प्लस ऑडियंस मिलती है, लेकिन आपको अगर ओरिजिनल ऑडियंस चाहिए जहां पर आप अपने डेमोग्राफिक, इंटरेस्ट, बिहेवियर खुद से सेलेक्ट कर पाएं, तो आपको सिंपली क्लिक करना है switch to original audience option. इस पर आप क्लिक करेंगे, ये आपको दिखाएगा कि 33 लोअर परसेंट और समथिंग लाइक दैट, बट कोई इशू नहीं है, आप यूज ओरिजिनल ऑडियंस पर क्लिक कर दीजिए सो दैट आपके पास कंट्रोल रहे। जैसे ही आप करेंगे और वापस ऑडियंस के ऑप्शन में आएंगे तो अब यहाँ पर आपको ऑडियंस का ऑप्शन बाय डिफॉल्ट जैसा कि पहले दिखता था वैसा दिखना शुरू हो जाएगा, जहां से आप डेमोग्राफिक, इंटरेस्ट और बिहेवियर के बेस पे ऑडियंस को सेलेक्ट कर सकते हैं। एक और मज़ेदार बात, प्लेसमेंट जो है यहाँ पर गाइस, क्योंकि आपने व्हाट्सअप चूज़ किया है तो अगर आप प्लेसमेंट को देखेंगे तो मैं अगर मैनुअल प्लेसमेंट पे क्लिक करूं तो बाय डिफॉल्ट ये यहाँ चार ऑप्शंस पे दिखेगा, Facebook, Instagram, audience network and Messenger. अगर आप किसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म या पर्टिकुलर you know आप कह सकते हैं कि प्लेस पर आपको नहीं दिखाना है, लेट्स से मैसेंजर पर नहीं दिखाना है, ऑडियंस नेटवर्क पे नहीं दिखाना है, तो आप इनको अनचेक कर सकते हैं और जहां जहां आपको रखना है वहां वहां पर आप इनको रख सकते हैं। ये फेसबुक एड ऑप्टिमाइजेशन का पार्ट है जो कि आने वाली वीडियोस में कवर करूंगा कि कैसे इन चीज़ों का यूज़ करके आप अपनी कॉस्ट पर लीड और लीड की क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। ये सब करने के बाद अब आप स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद आप जाएंगे बॉटम में, तो यहाँ पर एड सेटिंग्स में सारे ऑप्शन डन, देन क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर। अब हम आ जाते हैं एड कॉपी लेवल पे, जहां पर हम अपनी एड कॉपी बनाएंगे। तो यहाँ पर आप दो ऑप्शन चूज कर सकते हैं, या तो सिंगल इमेज या वीडियो, या फिर कराउजल एड बना सकते हैं। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, ये सब ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में कैसे एक अच्छी एड कॉपी बनानी है, कैसे एक अपीलिंग एड कॉपी बनानी है, ये भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अगर अभी तक वीडियोस नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में या आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें डालने के बाद जो मेन ऑब्जेक्टिव है यहाँ पर इस कैंपेन के लिए वो है मैसेज टेम्पलेट। अगर कोई आपको व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहा है तो सिर्फ हाय या उसकी तरफ से कुछ मैसेज आए ये आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बिकॉज अगर आप अपनी तरफ से कोई टेम्पलेट बना के उसको नहीं देते हैं तो यूज़र थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएगा और हो सकता है कि वो बिना आपको मैसेज के वापस चला जाए। तो यहाँ पर हमें एक टेम्पलेट बनाना है, तो हम क्रिएट न्यू टेम्पलेट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इसको एडिट करते हैं।
अगर आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले ग्रीटिंग्स, यहाँ पर दो ऑप्शन है। फर्स्ट है कोई टेक्स्ट यूजर आपको करे, ठीक है, बाई बाय डिफॉल्ट मैसेज, जैसे आप देख रहे हैं राइट साइड में hello can I get more information on this, on this means जो भी आप ऐड में दिखाएंगे, या तो एक बाय डिफॉल्ट मैसेज लिख के आ जाए, या फिर आप अगर उसको ये ऑप्शन देना चाहते हैं कि उसके पास मल्टीपल तीन चार you know options हैं, प्री डिफाइंड क्वेश्चंस हैं जिनमें से वो एक सेलेक्ट कर सकता है, तो यहाँ पे आप फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस यानी एफ ए क्यूज को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर अब आप उनमें डिफाइन कर सकते हैं। तो आप देखेंगे तो अब टेम्पलेट चेंज हो गया। तो अब सिर्फ आप एक प्री डिफाइंड क्वेश्चन नहीं, आप तीन चार ऑप्शंस उसको दे रहे हैं कि तीनों चारों में से जो भी मोस्ट फ्रिक्वेंटली आस्क्ड है। फॉर एग्जांपल अगर आप रियल एस्टेट में डील कर रहे हैं तो रियल एस्टेट में तीन चार बेसिक क्वेश्चन होते हैं। फर्स्ट, लोकेशन क्या है, प्राइस क्या है, you know amenities क्या है, ब्रोशर मिल सकता है क्या, वीडियोस फोटोज मिल सकती हैं क्या, इस तरह के कुछ प्री डिफाइंड क्वेश्चंस आप डाल सकते हैं और उनका pre defined you know response भी आप डाल सकते हैं। अगर आपको रिस्पॉन्स मैनुअली देना है तो आप मैनुअली दे सकते हैं। तो अगर प्री फिल्ड मैसेज की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे 80 कैरेक्टर्स की इसकी लिमिट है, आप जो भी चाहें अपना मैसेज डाल सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर लेट्स से हम एज्यूम करते हैं कि हम रियल एस्टेट का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो हम ये बोल सकते हैं can I can I know the price of the property for example, right. तो ऐसा कुछ हम लोग फिर पहले से डाल सकते हैं सो दैट यूजर को कुछ टाइप करने की जरूरत नहीं, सीधा वो मैसेज के सेंड बटन पर क्लिक करेगा और मैसेज हमारे पास आ जाएगा। अगर आप ये नहीं रखना चाहते तो आप फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन पर रख सकते हैं और यहाँ पर आप एक दो तीन जितने भी क्वेश्चंस आप चाहें उतने डाल सकते हैं। और अगर आप ऑटो रिप्लाई ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑटो रिप्लाई पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए जैसे ही यूजर का फर्स्ट मैसेज आएगा, हो सकता है उसने रात को बारह बजे किया हो, रात को एक बजे किया हो या अर्ली मॉर्निंग सात बजे किया हो, आप या आपकी टीम जरूरी नहीं है हर वक्त अवेलेबल होगी। तो या तो आप अपने व्हाट्सएप बिजनेस पर जाकर क्विक रिप्लाईज या ऑटो रिप्लाईज ऑन कर सकते हैं, या फिर यहाँ से स्पेसिफिकली ऐड के लिए यहाँ पर आप ऑटो रिप्लाई के ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स से किसी ने अगर मैसेज किया तो एक by default message, hi thank you for contacting us, sorry for delay, your inquiry is important to us and we will respond as soon as possible, या फिर कुछ और भी डाल सकते हैं। इसके साथ अगर आपको कोई media in terms of image उसको देनी है, लेट्स से कोई आपका ब्रांड का लोगो है या प्रॉपर्टी की इमेज है या बैनर है या पोस्टर है, वो दे सकते हैं। कोई कॉल टू एक्शन है, यहाँ पर डायरेक्टली कॉल नाउ, आप उसे कहीं पे लैंड करवाना चाहते हैं, विजिट करवाना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक कर सकते हैं और इस टेम्पलेट को आप सेव भी कर सकते हैं। तो यहाँ से pre defined questions in terms of FAQ और उनके ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स भी आप डाल सकते हैं। इस पूरी सेटिंग्स को सेव करने के बाद आपको क्लिक करना है सेव के बटन पर और यहाँ से अब आपके पास ये जो टेम्पलेट है ये रेडी हो गया। आप बार बार अगर कैंपेन चलाते हैं, नए नए कैंपेन चलाते हैं और आपको सेम टेम्पलेट ही यूज़ करना है तो आप डायरेक्टली यूज एग्जिस्टिंग पर जाके क्लिक कर सकते हैं और अगर नया बनाना है तो क्रिएट न्यू पर भी क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से एड रिव्यू ऑन कर देंगे तो एड रिव्यू भी आपको दिखने लग जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर और कोई ट्रैकिंग करने की आपको जरूरत नहीं है। जब आप व्हाट्सएप में कॉन्वर्जेशंस को गोल लेते हैं तो आपका जो कॉस्ट पर रिजल्ट है वो भी आता है कि कितनी कॉन्वर्जेशन हुई और पर कॉन्वर्जेशन आपके कितने पैसे लगने वाले हैं।
ऑल तो ये आपको पता होना चाहिए, और फिर बता देता हूँ कि फेसबुक या कोई भी एड मैनेजर किसी भी प्लेटफॉर्म पे जो पैसे कट करता है, डिडक्ट करता है, वो इंप्रेशंस के बेस पे करता है, ना कि किसी लीड पे। ऐसा नहीं होगा कि आपने 10 दिन ऐड चला लिया, आपके इंप्रेशंस तो आ गए, रीच तो आ गई, बट क्योंकि लीड नहीं आई तो आपके पैसे नहीं कटेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके गोल के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको जो कॉस्ट पर रिजल्ट है वो कैसे दिखाई देगा, पर हर कैंपेन में जो आपके पैसे हैं या जो आपका अमाउंट है वो डिडक्ट होगा इंप्रेशन शेयर के बेसिस पे। तो गाइज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में लिखो यस, और अगर कोई क्वेरी है तो भी मुझे जल्दी से कमेंट करके बता दो सो that मैं और मेरी टीम आपकी हेल्प कर पाए। और हाँ, आपकी कोई भी क्वेरी अगर आप हमसे व्हाट्सएप पे डिस्कस करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट हमसे चैट कर सकते हैं। सिर्फ चैट फ्री है, वहां पर कॉल सपोर्ट अभी अवेलेबल नहीं है, आप चैट फ्री में कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.